जय श्री कृष्ण मित्रों। मित्रों, खरमास में सूर्य देवता की श्रद्धा पूर्वक पूजा आराधना करने से अमोघ फलों की प्राप्ति होती है, कार्य में सिद्धि मिलती है। तो मित्रों, आज आपको हम बताएंगे कि खरमास में आपको कब सूर्य नारायण देवता की पूजा आराधना करना चाहिए और इससे आपको क्या लाभ मिलेंगे। तो मित्रों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने ही चैनल Astro guru ji में। यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब यदि नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को अवश्य दबाएं, जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। आप नित्य नई नई ज्ञानवर्धक जानकारियां व नित्य का राशिफल हमारे चैनल से प्राप्त करते रहें। तो धार्मिक ग्रंथों में निहित है कि भगवान श्री कृष्ण के पुत्र सांब को कुष्ठ रोग हुआ था। यह जानकर के सांब ने मित्रवन में चंद्रभागा नदी के संगम तट पर भगवान सूर्यदेव की कठिन तपस्या करके उनको प्रसन्न कर लिया था। उस समय भगवान सूर्यदेव ने प्रसन्न होकर के सांब को ठीक कर दिया था, स्वस्थ कर दिया था। तो सनातन शास्त्र के अनुसार हर माह में सूर्यदेव एक राशि से निकल करके दूसरी राशि में प्रवेश करते हैं। सूर्यदेव का एक राशि से दूसरी राशि में प्रवेश करना संक्रांति कहलाता है। हालांकि जब सूर्यदेव धनु और मीन राशि में प्रवेश करते हैं तो खरमास लगता है। इस वर्ष खरमास दिनांक 14 दिसंबर 2021 से आरंभ होकर के तो 14 जनवरी 2022 तक खरमास रहेगा। तो चतुर्मास की तरह खरमास में भी कोई शुभ मांगलिक कार्य संपन्न नहीं होते हैं। इस दौरान सूर्य देवता की पूजा उपासना करने से व्यक्ति को अमोघ फलों की प्राप्ति होती है, कार्य में सिद्धि मिलती है, सूर्य नारायण भगवान की विशेष कृपा मिलती है। अतः खरमास के दिनों में सूर्य उपासना जरूर करना चाहिए। तो आइए अब हम जानते हैं खरमास के दिनों में सूर्य उपासना के कौन-कौन से फायदे मिलते हैं। तो ज्योतिष शास्त्र के अनुसार सूर्य देव की पूजा करने से व्यक्ति को समस्त दुखों से मुक्ति मिल जाती है। धर्म ग्रंथों में निहित है कि भगवान श्री कृष्ण जी के पुत्र सांब को एक समय कुष्ठ रोग हो गया था। यह जानकर के सांब ने मित्रवन में चंद्रभागा नदी के संगम तट पर भगवान सूर्य देवता की कठिन तपस्या करके उनको प्रसन्न कर लिया था। उस समय भगवान सूर्यदेव ने प्रसन्न होकर के सांब को स्वस्थ कर दिया था। उसके उपरांत सांब ने कोणार्क में सूर्य देव का मंदिर निर्माण करवाया था। अतः खरमास के दिनों में सूर्य उपासना करने से व्यक्ति को सभी रोगों से मुक्ति मिल जाती है। तो महाभारत काल से बिहार समेत पूर्वी भारत के कई राज्यों में आस्था का महापर्व छठ पर्व मनाया जाता है। इस व्रत में सूर्य देवता की उपासना की जाती है। इससे व्यक्ति और सकल समाज में सुख और समृद्धि आती है। इसके लिए सामान्य दिनों की तरह खरमास के दिनों में भी भगवान सूर्य देवता की पूजा उपासना करना चाहिए।
धर्म ग्रंथों के अनुसार सूर्य देवता को जल का अर्घ्य देने से शरीर में व्याप्त सभी पीड़ाओं से मुक्ति मिल जाती है। इसके लिए रोजाना सूर्य देवता को जल का अर्घ्य प्रदान करना चाहिए। एक तांबे के पात्र में शुद्ध जल, ताज़ा जल भर करके उसमें गंध, पुष्प, अक्षत, लाल पुष्प लेना चाहिए और उसके द्वारा सूर्य देवता को सूर्योदय के समय जल अर्पित करना चाहिए। सूर्य देवता के नाम मंत्रों का उच्चारण करना चाहिए। ओम भास्कराय नमः, दिवाकराय नमः, आदित्याय नमः, सूर्य नारायणाय नमः। इन नाम मंत्रों का उच्चारण करके जल देने से सूर्य भगवान की विशेष कृपा मिलती है। तो ज्योतिष शास्त्र के अनुसार अभिजीत मुहूर्त में सूर्य देवता की पूजा करने से बार बार आने वाली शारीरिक और मानसिक पीड़ाओं से मुक्ति मिल जाती है। इसके लिए खर मास के दिनों में अभिजीत मुहूर्त में सूर्य देवता की उपासना अवश्य करना चाहिए। तो प्रतिदिन अभिजीत मुहूर्त दिन के पौने बारह बजे से आरंभ होकर के तो बारह बज के तीस मिनट के लगभग प्रतिदिन रहता है। इस समय अवधि में प्रतिदिन सूर्य देवता की उपासना आपको करना चाहिए। आप सूर्य देवता को अर्घ्य प्रदान कर सकते हैं या सूर्य नारायण भगवान के स्तोत्र आदि का पाठ इस समय अवधि में कर सकते हैं या सूर्य देवता के नाम मंत्रों का उच्चारण भी आप करेंगे तो इसका अनंत गुणा फल आपको मिलेगा। आपको कार्य में सिद्धि मिलेगी, सफलता मिलेगी और पीड़ाओं से मुक्ति मिलेगी। तो मित्रों, आशा करता हूँ कि आपको हमारी यह ज्ञानवर्धक जानकारी पसंद आई होगी। यदि आपको पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक व शेयर अवश्य करें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण मित्रों, फिर मिलेंगे।